सफल और असफल लोगों में क्या अंतर है? आज का टॉपिक आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं एक सफल व्यक्ति कैसे सोचता है और एक असफल व्यक्ति कैसे सोचता है। एक भी पॉइंट आप मिस मत करिएगा, नहीं तो आपका बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। इसे आपको इसलिए देखना चाहिए ताकि आपको पता चल सके कि एक सफल व्यक्ति की तरह सोच आपके अंदर है या नहीं है, ताकि आप अपने अंदर सुधार कर सके। एक एक सफल व्यक्ति हमेशा दूसरों को कॉम्प्लीमेंट देता है, जबकि एक असफल व्यक्ति दूसरों को हमेशा क्रिटिसाइज करता है। दो, सफल इंसान हमेशा दूसरों को माफ करते हैं, जबकि असफल व्यक्ति दूसरों के लिए हमेशा बदले की भावना रखते हैं। तीन, सफल इंसान जब भी फेल होता है तो वो खुद उसकी जिम्मेदारी लेता है, जबकि असफल व्यक्ति अपने हार का जिम्मेदार दूसरों को ठहराता है। चार, एक सफल इंसान हमेशा दूसरों को सफल होते देखना चाहते हैं, जबकि एक असफल इंसान दूसरों को हमेशा फेल होते हुए देखना चाहते हैं। पाँच, एक सफल इंसान की जिंदगी में हमेशा एक लक्ष्य होता है, जबकि एक असफल व्यक्ति अपनी पूरी जिंदगी बिना लक्ष्य के कि इधर उधर भटकता रहता है। छह, सफल इंसान हमेशा ही कुछ ना कुछ नया सीखते रहते हैं, जबकि एक असफल इंसान को लगता है कि उसे सब कुछ पता है। सात, सफल इंसान हमेशा सभी का सम्मान करते हैं, जबकि असफल व्यक्ति हमेशा दूसरों को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं और अपने आप को सबसे ऊपर मानते हैं। आठ, सफल इंसान अपनी सफलता का श्रेय सभी में बांटते हैं, जबकि असफल इंसान किसी भी सफलता का श्रेय खुद लेना चाहते हैं। नौ, सफल इंसान रोज कुछ नया पढ़ते हैं और सीखते हैं, जबकि एक असफल इंसान अपना ज्यादातर समय फालतू की चीजें करने में खराब करते हैं। दस, सफल इंसान हमेशा नए आइडियाज के बारे में बातें करते हैं, जबकि असफल इंसान हमेशा लोगों की बुराई करते रहते हैं। ग्यारह, सफल इंसान हमेशा अपनी जानकारी, अपना ज्ञान दूसरों के साथ बांटते हैं, जबकि एक असफल इंसान अपने ज्ञान को दूसरों से छुपाते रहते हैं। बारह, सफल इंसान किसी भी बदलाव को गले लगाते हैं, जबकि असफल इंसान थोड़े से बदलाव से ही डर जाते हैं। तेरह, सफल इंसान एनर्जेटिक होते हैं, लेकिन असफल इंसान आलसी होते हैं। चौदह, सफल इंसान पैसों का हमेशा सही इस्तेमाल करते हैं, जबकि असफल इंसान अपने पैसों को गलत जगह पर इस्तेमाल करते हैं। पंद्रह, सफल इंसान के पास अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए एक अच्छी और ठोस योजना होती है, जबकि एक असफल इंसान के पास अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए एक खोखली योजना होती है। सोलह, सफल व्यक्ति हमेशा हर एक इंसान और हर एक घटना से कुछ न कुछ सीखने का प्रयास करते हैं, जबकि एक असफल इंसान को लगता है कि कोई भी व्यक्ति या कोई भी घटना उसे कुछ नहीं सिखा सकती, क्योंकि उसे सब कुछ आता है।
सत्रह। सफल व्यक्ति कम बोलते हैं और ज्यादा सुनते हैं, जबकि असफल व्यक्ति कम सुनते हैं और ज्यादा बोलते हैं। अठारह। सफल व्यक्ति किसी भी बात को बोलने से पहले सोचते और समझते हैं, फिर बोलते हैं, लेकिन एक असफल इंसान बिना सोचे समझे कुछ भी बोल देते हैं और फिर बाद में पछताते हैं। उन्नीस। सफल इंसान हमेशा मेहनत करके आगे बढ़ता है, जबकि एक असफल इंसान दूसरों की टांग खींचकर आगे बढ़ने की कोशिश करता है। बीस। सफल इंसान अपने अधिकारों का प्रयोग करने से अधिक अपने कर्तव्यों का पालन करते हैं, जबकि असफल व्यक्ति हमेशा अपने अधिकारों को मांगते रहते हैं और कर्तव्य क्या होता है ये बात उन्हें पता ही नहीं होती है। इस तरह की Business Training और पाने के लिए और अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Hindi quotes. Thanks for watching.